तो है लोग दिस इस श्वेतान जाल वन सगेंड वलकम बैक तो माई चैनल तो काईज कैसे आप सब तो काईज आज हम लोग अपनी रॉड इन फिल्ड क्लासिक 350 बोले तो अपना पैंथर की टॉप स्पीड चेक करने वाले हैं और देख रहे हैं आज संडे हैं और पूरी चमार ही अपनी पैंथर तो आज हम लोग अपने पैंथर की टॉप स्पीड चेक करेंगे कहली सद्विस हो कि है यह मेरी गाड़ी और आज संडे राइट थी तो मैंने सुझा क्यों ना आज इसकी टॉप स्पीड चेक किया जाए और देख रहें कितनी चमचमार ही पनी पैं अपनी बाइक को फास्ट गेर में शिफ्ट करता हूं फास्ट गेर में फॉर्टी सेकंड गेर में एप्राक्स 60 एंड थर्ड बन इस एपाउट तू आइधिंक एट्टी कि कितना मेरा बाइक भाग रही मतब फोर्ट में आप यह समझें मैं इसको हैंड ले जाओंगा और फिफ्ट गेर में जब इसको शिफ्ट करूंगा तो एप्राक्स यह हैंड पार होगी है आज चला के देखते हैं क्योंकि मैं यार देखो गाइस कभी भी आप लोग अपनी प्रॉपर यूज करता हूं राइडिंग जैकेट राइडिंग पैंट राइडिंग शूज तो प्लीज आप से अगर आप इस टाइप का कोई भी जोखिम बढ़ा काम कर रहे हैं तो पहले तो अपने प्रॉपर गेर पहने करिए को मैं पूरे प्रॉपर गेर में हूं और ब प्रॉपर प्रॉपर में इस समय फॉर्थ गेर पर हूं और मेरी पाई कि समय हैंडर्ट पे चल लाई है और यह पड़ा फिर्थ गेर मतब हैं मतब फॉर्थ गेर में हैंडर्ड फिफ्ट गेर पे यह एप्रॉप जाएगी आइटिंग देखता मैंने आसने किसका टेस्ट नहीं किया मुझे फिर से धीरा करना पड़ेगा थोड़ी सी बाइक यहां पर तो अल्मोस बाइक धीरी औ और फिर मैं अब इसको कि शलाता हूं तो मतलब यह आज पका हो गया कि मेरी गाड़ी फोर्थ गेर में हैंडर्ड तक पहुंच रही है इस नौए अबाउट टू फिप्त गेर हैंडर्ड प्लस देख सकते हैं हैंडर्ड प्लस और यहां स्वड़ा कर्व है थोड़ी सी स्पीड फीड डाउन होगी क्योंकि आंगे चलके मुझे प्रापर रोड मिलेगी जहां मैं आपको यह दिखा सकूंगा तो किस तरीके से मे प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि मुझेь आपने आपको तो बचाना ढीचाना है सब्सक्राइब कूछ ऑप्री टाइब के राइडर्स होते हैं इस तरीके का रिस्क करेते हैं मैं बिलकुल पिरिस्कनईे लेता हूं क्योंकि मैं आपको वही ऑ्थेंटिक डिखाता हूँ जो जरूरी होता है तो फाइनली फिर भी हम मैं 80 पे हूं रोट खाली है आप देख सकते हो और ना अब मैं भगा के देखूंगा क्या स्पीड इसकी आ रही है तो इस एप्रॉक्स अभी है फोर्थ गेर में 105 प्रॉस रही और ना आप शिप्टर्ड इंटू फिफ्थ गेर और अब भगा के देखते हैं गाड़ी कितनी जा रही है मजा रहा बाई और मैंने फिफ्ट गेर में शिफ्ट कर दिया है और वाइक पूरी फुल है समय अप्रॉक्स अब वन्ट्वेंटी टच नहीं किया भी यह देखें वन्ट्वेंटी के पहले ही है तो फाइनली अर फिफ्ट गेर में मैंने आप बाईक अपनी थोड़ी से स्लो करी है क्यों थोड़ा सा मुझे आंगे ट्राफी भी मिल रहा है तो मैंने काड़ी फिर से शिफ्ट किये अब अप्रॉक्स एटी चल लही है तो मुझे यह लगा कि मैंने जब इसको 110 120 के भीच में इसकी टॉप स्पीड है क्योंकि इसके ओपर यह भाग नहीं रही है और होए कितना खुबसूरत सा नजारा यहां पर दिखा देख सकते हैं कितना खुबसूरत नजारा है यह पूरी रोड ब्लैंक पड़ी है और इसमें ही मज़ा आता है कि आप गाड़ी को पूरी तरीके से जच कर पाएं किस तरीके का उसका परफॉमेंस है तो आए चलते हैं फिर से कबड़ ट्राइब करते हैं फ़र्ड गेर एटी पूर्थ गेर एप्राउक्स हैंड्रेड एंड नाओ इट्स तरंड टू बीस मोड फिफ्ट गेर मेने शिफ्ट कर दिया है और अब देखता हूं इसकी टॉप स्पीड आपक्या जाती है तो फाइनली फिर से बैक पे ही गई और इसकी टॉप स्पीड निकल के आ रही है 120 जो कि मुझे आज पता चला कि मेरे पैंथर की टॉप स्पीड है 120 तो यह भी मुझे अभी तक नहीं मालूम था और मैं आपको यह बताना भी चाहूंगा राइन फिल ग्लासिक 350 जो कि 120 मुझे इतना उमीद नहीं था कि यह इतनी भी जाएगी मैं एक्सपेक्टेशन था 160 यहां लिखा होता है तो 160 जाती होगी बट आज मुझे पता चला यह धोका है कंपनी का 120 की टॉप स्पीड है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो गाइस प्लीज प्लीज प पर चाहते हैं जो भी आपकी ड्रीम बाइक हो या सूपर बाइक हो तो मुझे इस कोमेंट सेक्शन में जुरूबत हैं मैं भी पर ट्राइब करूंगा नेक्स वीडियो पर तो उसी पर बनाऊं तब तब के लिए स्टेट यून स्टे कनेक्टर राइड हाल राइड सेव